हेलो स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर सेवन संहति कायॅसाघिका, ये वो चैप्टर पढ़ेंगे। संहति यानी यूनिटी, कार्य साधिका यानी कि हम कार्य कर सकते हैं, यूनिटी से हम कार्य करते हैं, यूनिटी अकॉम्प्लिशेस द टास्क। तो Hitopadesha is famous collection of stone in Sanskrit. तो हितोपदेश जो है ना वो एक ऐसा ऐसा बुक है जो फेमस है। The writer is Pandit Narayan और उसके राइटर है Pandit Narayan. It is believe that this work, ऐसा माना जाता है कि this work was compose in the ninth century. In this work there are many fables which have a moral. तो बहुत सारी स्टोरी दी, दी गई है इसमें जिसमें से हमको मोरल मिलता है। तो one of those stories is presented here, उसमें से एक स्टोरी यहाँ पे ली गई है। तो यहाँ पे वो जो इंट्रोडक्शन है वो मैं आपको नहीं समझाऊंगी। इंट्रोडक्शन में यही है कि यहाँ पे बर्ड्स और एनिमल्स को एक कैरेक्टर बना के उनकी स्टोरी दी गई होती है और उसमें से हमको कुछ मोरल मिलता है। तो वो वो मोरल एनिमल्स के लिए और बर्ड्स के लिए काम में नहीं आता है, वो हमारे लिए काम में आता है। तो हितोपदेश ऐसा दूसरा भी एक बुक है पंचतंत्र, तो वो आपने नाम सुना होगा। तो यहाँ पे हितोपदेश में से एक स्टोरी ली गई जिसमें पिजन्स होते हैं, क्रॉ है, और वो जब पिजन्स कुछ डिफ़िकल्टी में फंस जाते हैं तो उनको उसी टाइम पे उनका जो मित्र होता है वो बाहर निकालता है। वैसी ये स्टोरी है, तो हम पढ़ेंगे स्टोरी। अस्ति गोदावरी तीरे विशाल शाल्मलितरु विविधेभ्य देशेभ्य समागताः बहवः विहगाः तत्र रात्रौ निवसन्ति। अस्ति गोदावरी तीरे यानी कि गोदावरी जो है रिवर, उसके बैंक पे विशाल शालमली शालमली तरु मीन्स बिग शालमली यानी सिल्क कॉटन ट्री था। विविधेभ्य देशेभ्यः यानी कि डिफरेंट कंट्री से समागताः यानी आते हुए बहवः विहगाः, विहगा मीन्स बर्ड्स, बहवः यानी मैनी, मैनी बर्ड्स तत्र रात्रौ निवसन्ति यहाँ पे रात्रि को रहते थे। तेषु लघुपतक नामा वायस अपि एकतम अस्ति, और उसमें लघुपतक नाम का नाम है, देखो लघुपतक, वैसे एक वायस अपि एकतम आसीत्, तो उस बर्ड्स में एक लघुपतक नाम का क्रॉ था। अथ कदाचित प्रभात काले स वायसः कृतांतम द्वितीयम एवं अटंतम व्यागम अपश्यत। तो एकतम सॉरी कदाचित, कदाचित यानी उसने कभी प्रभात काल यानी मॉर्निंग में वायस उस क्रॉ ने कृतांत द्वितीयम यानी दूसरा यमराज, कृतांत में यमराज और द्वितीय में दूसरा, दूसरा यमराज एवं अटंत यानी कि रोमिंग करता हुआ व्यागम अपश्यत, व्यागम, व्यागम मीन्स हंटर, अपश्यत यानी देखा। उस क्रॉ ने क्या देखा मॉर्निंग में, यमराज जैसा दूसरा एक हंटर, क्योंकि उनके लिए तो य, जो हंटर है वो उसको मार देगा, तो वो यमराज ही कहते हैं उनको। तो घूमता हुआ एक यम, व्यागम यानी हंटर को देखा, क्या कैसा था, तो दूसरे यमराज के जैसा। तम अवलोक्य सो अचिंतयत, उसको देखने देख के उसने सोचा, अद्य प्रातरेव अनिष्ट दर्शनम सज्जात। और आज हमको मॉर्निंग में ही अनिष्ट यानी कि अच्छा नहीं वैसा दर्शन हुआ, यानी कि अच्छा देखने को नहीं मिला है। न जाने तत किमन अभिप्रेतम दर्शयिष्यति, आज क्या क्या देखने को मिलेगा। इति विचिन्त्य स व्याकुल भवति, और ऐसा सोच के वो व्याकुल यानी दुखी हुआ। तो उसका ट्रांसलेशन हम करेंगे। There was a large silk cotton tree on the bank on the river of Godavari. Many birds who had come from various countries used to stay there at night. Among them was, uh, also a crow by the name Laghupatak. Now, once the crow saw a hunter like the second god of death moving about in the morning. Having seen him, he thought, today in the morning itself the sight of a bad thing look place took place. I, uh, don't know what, uh, I think it will show. Thus thinking, he become anxious. Anxious यानी व्याकुल हुआ, चिंता हुई उसको। आगे सेकंड पैराग्राफ। अथ तेन व्यागेन तंडुलान कणान विकीर्य जालम विस्तीर्णम। फिर उस हंटर ने क्या किया, उस हंटर ने तंडुल कणाना यानी राइस ग्रेन को विकीर्य यानी स्प्रेड कर दिया, जालम विस्तीर्ण यानी और, और उसको वो जो तंडुल कणाना यानी जो राइस ग्रेन है ना उसको स्प्रेड करके लैंड पे स्प्रेड कर दिया और जालम विस्तीर्ण और नेट उसने फैला दी। सच वृक्षस्य पृष्ठभागे प्रच्छन्न भूत्वा अतिष्ठत, और फिर वृक्ष के ट्री के पीछे बिहाइंड प्रच्छन्न भूत्वा यानी छुप के खड़ा रहा। तस्मिन् काले उसी समय पे चित्रग्रीव नामा कपोतराज परिवारेण सह गगने व्यसर्पत, और उसी समय पे चित्रग्रीव नाम का कपोतराज यानी पिजन्स जो है वो परिवारेण सह अपनी फैमिली के साथ गगने व्यसर्पत मीन्स कि वो आकाश में उड़ रहा था। व्यसर्पत यानी उड़ता था, गगन मीन्स आकाश। भूमौ विकीर्णान यानी कि लैंड पे विकीर्णान स्प्रेड किए हुए तंडुल कणान दृष्टवा यानी राइस ग्रेन को देख के कपोता लुब्धा अभवन, और कपोत जो है यानी जो पिजन्स है ना दूसरे उसको वो ग्रीडी हुए। ततः स कपोतराज फिर उस पिजन्स ने बोला तंडुल कणान लुब्धान कपोतान अकथयत। तंडुल कण लुब्धान, लुब्धन मीन्स ग्रीड हुए हैं वैसे, ग्रीडी हुए वैसे, तंडुल यानी राइस ग्रेन को देख के ग्रीडी वैसे कपोतान ऐसे पिजन्स को देखा, कुतो अत्र निर्जने वन तंडुल कणाना संभव, ऐसे निर्जन वन में यानी कि जिस फॉरेस्ट में कोई रहता ही नहीं है उसी फॉरेस्ट में राइस ग्रेन कैसे पॉसिबल है। तन्निरूप्यताम तावत मैं अच्छा अभी देख रहा नहीं हूँ। अनेन तंडुल कण लोभेन अस्माकं महदम इष्ट अनिष्टम अपि भवितुम अर्हति। तो तंडुल कण लोभेन यानी राइस ग्रेन के लोभ से हमारा महद अनिष्ट बहुत खराब होने वाला है। अतः सर्वत्र अविचारितम कर्म न कर्तव्यम, इसलिए सोचे बिना कार्य नहीं करना चाहिए। तो हम उसका ट्रांसलेशन करेंगे कि now after having scattered the rice grain.
A, a net was spread by the hunter and he stood hidden behind a tree. Right at that time, the king of pigeons named Chitragriv was going in the sky with his family. Having seen the rice grains spread on the ground, the pigeons were greedy. Then the king of pigeons said to the pigeons who were greedy, greedy of the rice grain, how could there be the possibility or of rice grain in this forest? So think first, I do not see any good coming out of this. As a result of this greed of rice grain, even some great, uh, misfortunes may befall us. So under no thoughtless action should be done because because यानी यतः, फिर हम उसका ट्रांसलेशन करेंगे आगे। सुजीर्णम अन्नम सुवीक्षणम सुतम सुशासिता स्त्री नृपति नृपति सुसेवित सुचिन्त्य च उक्तम सुविचार्य यत्कृतम सुदीर्घकाले अपि न याति विक्रियाम। तो सुजीर्ण अन्न यानी कि अच्छा डाइजेस्ट होता है वैसा फूड, सुविचक्षण सूत यानी कि वेरी क्लेवर सन, विचक्षण यानी क्लेवर, सुशासिता स्त्री यानी वेल मैनेज वेल्थ, नृपति सी सेवित सेवित यानी कि the king who is well serve जिसने अच्छा राजा हो वैसा, सुचिंत्य च उक्तम, सुचिंत्य यानी अच्छा सोच के, च उक्तम बोला हुआ, और सुविचार्य यत् कृतम यानी अच्छा सोच के किया हुआ, कृतम यानी कार्य, सुदीर्घ काले न याति विक्रिया तो उसको दीर्घ दीर्घ काल, काल में यानी कि बहुत लंबे टाइम में भी उसको कुछ भी होता नहीं है। तो सुजीर्णम अन्नम यानी कि well digest food, very clever son, well managed wealth, the king who is well served, something said after thinking properly, whatever is done after going it a good thought, do not get spoiled, यानी कि वो नाश नहीं होता है, तो do not get spoiled during the course of quite a long period of time. तो ये वीडियो चैप्टर सेवन का वीडियो वन यानी कि PART-1 यहाँ पे हम कंप्लीट करते हैं, बाकी का दूसरे वीडियो में।